कह रहे हैं आप काफ़ी इमोशनल है और ऐसे में थोड़ा ये सोचना कि वो अब आगे जो है कंट्री के लिए या अपना स्टेट के लिए I P L और ये सब चीज़ें नहीं कर पाए, नहीं खेल पाएगा, तो दुख तो है ही, पर कहीं ना कहीं इस बात की खुशी भी है कि चलो इतने साल उसने सर्व किया और इतने साल उसने एक जो अपने प्राउड मोमेंट होती हैं, जो आई सी सी ट्रॉफीज़ हैं, उतने अच्छा किया। बाकी जो उसकी सीरीज़ थी उसमें बहुत अच्छा किया और एज ए ओपनर उसने एक अच्छा नाम कमाया उसने।
shikhar dhawan के बारे में इतने मैचेस जिताए इंडिया को, इतने रन बनाए इंडिया के लिए, तो उसका क्रेडिट वो आपको दिया, तो एक आपके लिए एज अ कोच क्या आपको लगता है आज आपको गुरु दक्षिणा मिली?
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल, देखो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बोलेगा वो सब दिखता है और सब सुनते भी हैं उसको, तो एक एक खुशी तो होती है एज ए कोच की जो बचपन से हमारे साथ रहा वो, और मैंने उसका जो बचपन है प्लस जो खेला और आज भी मैंने उसका शुरू से जो एक क्रिकेटर की जर्नी होती है एज ए क्रिकेटर वो सारी मैंने देखी है और बहुत खुशी है कम भाई हम कोच हैं उसके, तो उसने याद रखा और हमें इस चीज़ का बड़ा फ़ायदा मिला।
तो फिर उसने अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेला, वहाँ पर उसकी तीन तीन सेंचुरीज थी, तभी से उसका नाम हो गया था। एक बार उसने सेंचुरी मारी थी धोनी के साथ इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप करके जब वो आ, जब वो इंडिया के चैलेंजर्स में खेला, बट धोनी सेलेक्ट हो गए क्योंकि वो कीपर थे, कीपर चाहिए था टीम को।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी चैलेंजर, हाँ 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 हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे करते हुए आ, फिर एक दिन वो इंडिया के लिए खेला, आ, तो और इंडिया को चैंपियंस ट्रॉफी जिताई दो हज़ार तेरह वाली, मैन ऑफ the series रहे वो।
हम्म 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 हाँ जी हाँ जी।
तो इन सबको देखते हुए आप उनके करियर को कैसे बोलेंगे
जैसे आ, उसका हम शुरू से देखें तो जब अंडर फिफ्टीन सेलेक्ट हुआ था फर्स्ट टाइम, तो उसके बाद वो आ, कुछ एक आध मैच खेल के ड्रॉप कर दिया था उसको, तो थोड़ा सा उसको भी ये लगा कि टीम से बाहर कर दिया है। तो अगले साल जैसे ही वो अंडर सेवनटीन में सेलेक्ट हुआ, उसके बाद उसने पीछे मुड़ के नहीं देखा, उसने तीन सेंचुरियाँ बनाई अंडर सेवनटीन में, एशिया कप खेला, फिर उसके बाद अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेला, वर्ल्ड कप में भी उसने हाईएस्ट रन गेटर रहा, पाँच सौ पाँच रन बनाए। फिर चैलेंजर ट्रॉफी खेला, चैलेंजर ट्रॉफी में भी जैसे आपने बताया भी धोनी के साथ सौ किया और उसको उसका एक इनाम मिलना चाहिए था, पर वो उसके बहुत बाद इंडिया खेला। दो हज़ार चार जब वर्ल्ड कप खेला उसको दो हज़ार दस में इंडिया खेलने को मिली, बल्कि उसके साथ के player Dinesh Karthik, Robin Uthappa, Suresh Raina, we are we Singh, काफ़ी ऐसे प्लेयर थे जो इंडियन इंडियन टीम में पहुंच चुके थे। तो कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा सेटबैक भी होता है प्लेयर को कि मुझे इतने साल मौका नहीं मिला, पर वो इसका क्रेडिट जो वो देता है I P L को कि भाई I P L के आने से थोड़ा सा ये हुआ कि मैं इसमें अच्छा करूँ तो मेरे को एक मौका और है, मैं खेल सकता हूँ। और उसने उसने I P L में अच्छा किया और दो हज़ार दस में उसको इंडिया कैप मिली उसको।
उसके अचीवमेंट्स को लेके? और एक और अच्छी बात है, जब वो टीम से ड्रॉप उन्होंने कभी कंप्लेन नहीं किया, कोई कुछ नहीं किया, क्रिटिसिज्म नहीं की, उसको एक्सेप्ट किया जो उनको मिला।
नहीं नहीं वो देखो एज ए प्लेयर शुरू से ऐसे रहा, उसने अपने हमेशा अपने बल्ले पे विश्वास किया, जब भी खेला टूर्नामेंट खेला या और भी जैसे स्टेट के लिए खेला, इंडिया के लिए खेला, तो उसने हमेशा किया ही है। और हम दो हज़ार उन्नीस का वर्ल्ड कप देखें तो उसमें उसको एक फ्रैक्चर था थंब में जो ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट हुआ था, उसके दौरान भी वो खेलता रहा, क्योंकि रोहित शर्मा ने उसको बोला नहीं तेरा खेलना ज़रूरी है, अभी तू खेलता रहेगा तो मैं भी खेलता रहूँगा तेरे साथ, और वो पूरा खेला, उसमें सौ बनाया, पर वो इसका फ्रैक्चर इतना बढ़ चुका था कि वो पूरा टूर्नामेंट नहीं खेल सका उसके बाद वो। पर कहीं ना कहीं हम देखें तो एक देश के लिए एक प्राउड मोमेंट, उसके लिए हमारे लिए एक प्राउड मोमेंट है कि हमारा ट्रेनी है वो इंडियन टीम में खेल के और इतना अच्छा किया उसने।